सभी साथियों को नमस्कार। Pashu Gyan vet sub official YouTube channel पर आप सभी का स्वागत है। आशा करता हूँ सभी की जो तैयारी है वह बहुत ही बढ़िया चल रही होगी। जुलाई महीने के अंदर मार्च जो जून का महीना उसके अंदर संभावना नहीं लग रही कि आपका एग्ज़ाम होगा, लेकिन जुलाई के अंदर पॉसिबिलिटी है कि आपका एग्ज़ाम हो जाए। आज हम हमारी एमसीक्यू सीरीज़ के अंदर Animal Nutrition से रिलेटेड टॉप ट्वेंटी क्वेश्चन करने वाले हैं, जिसके अंदर पहला क्वेश्चन रहेगा मैच the following. Roughage के अंदर बताना है कि कितने परसेंट टीडीएन होगा और कितने परसेंट सीएफ होता है। रफेज का मतलब होता है चारा, चारे के अंदर स्ट्रो रहेगा, इसके अलावा भूसा, कड़बी, ये सब के सब किसके अंदर आते हैं? रफेज के अंदर आते हैं। रफेज और कंसंट्रेट का रेशियो हमें पता है कि कितना होना चाहिए। रफेज होना चाहिए टोटल राशन का दो तिहाई और कंसंट्रेट होना चाहिए एक तिहाई। मतलब कि अगर रफेज और कंसंट्रेट का रेशियो आए तो वह रहेगा आपका, रफेज और कंसंट्रेट का रेशियो कितना रहेगा? रफेज और कंसंट्रेट का रहेगा two ratio one, two ratio one, और कंसंट्रेट और रफेज का आए तो वन रेशो कितना रहता है? टू रहेगा। रफेज के अंदर भी एक रफेज होता है ड्राई रफेज, एक होता है सुकुलेंट मतलब कि गीला रफेज। ड्राई रहेगा दो तिहाई और जो सुकुलेंट रहेगा वह भी रहता है एक तिहाई। इसका मतलब इनका रेशो भी टू रेशो वन रहता है। रफेज के अंदर क्रूड फाइबर की मात्रा अठारह परसेंट से ज़्यादा होगी और जो टीडीएन होगा उसकी मात्रा साठ परसेंट से कम रहती है। तो इसका हो गया हमारा दो पे मिलान। कंसंट्रेट के अंदर रफेज का उल्टा रहेगा। कंसंट्रेट के अंदर सीएफ की मात्रा तो अठारह परसेंट से कम रहती है, फाइबर फाइबर्स इसके अंदर कम रहेंगे और इसके अंदर टीडीएन की मात्रा साठ परसेंट से ज़्यादा रहती है। तो इसका ऑप्शन रहेगा हमारा ए। नेक्स्ट आता है रफेज। रफेज के अंदर अब हमें बताना है कि कितना टीडीएन रहेगा, कितने परसेंट और डीसीपी कितना रहता है। रफेज की बात करें, रफेज के अंदर जो डीसीपी की मात्रा होगी, डाइजेस्टिबल क्रूड प्रोटीन, उसकी मात्रा रहती है जीरो परसेंट। वैसे अगर स्ट्रो की बात करें, स्ट्रो के अंदर, स्ट्रा के अंदर आपकी जो क्रूड प्रोटीन है वह कितनी रहती है, वीट स्ट्रा की बात कर लीजिए, थ्री परसेंट रहती है, लेकिन इसके अंदर डाइजेस्टिबल क्रूड प्रोटीन की मात्रा कितनी रहेगी, जीरो परसेंट रहती है। स्ट्रा के अंदर बात करें, टोटल डाइजेस्टिबल न्यूट्रिएंट्स रहते हैं चालीस परसेंट के आसपास और डाइजेस्टिबिलिटी रहती है फोर्टी सिक्स के आसपास। अगर हम इसी रफेज को यूरिया ट्रीट कर दें तो उसके अंदर टीडीएन की मात्रा चालीस परसेंट से बढ़कर पचास परसेंट हो जाती है और डाइजेस्टिबिलिटी छियालीस परसेंट से बढ़कर सत्तर परसेंट हो जाती है। जो क्रूड प्रोटीन ज़ीरो परसेंट था, डीसीपी ज़ीरो परसेंट था, उसकी मात्रा चार से पाँच परसेंट तक बढ़ जाती है। तो यूरिया ट्रीटेड के अंदर कितनी बढ़ जाती है? चार से पाँच परसेंट और टोटल डाइजेस्टेबल न्यूट्रिएंट्स बढ़ जाते हैं चालीस से पचास, चालीस से पचास हो जाएंगे। और रफेज के अंदर टीडीएन चालीस परसेंट और डीसीपी कितनी रहती है? ज़ीरो परसेंट रहेगी। नेक्स्ट आता है स्ट्रॉ का हम यूरिया ट्रीटमेंट कितने पे करते हैं, सुकुलेंट रफेज का कितने पर, कंसंट्रेट और राशन का कितने पे। राशन होता है कि एक दिन के अंदर हम कितना राशन उस पशु को खिला रहे हैं उसको बोला जाता है राशन। कितने न्यूट्रिएंट्स उस पशु को दे रहे हैं, कितनी डाइट का मतलब होता है एक बार में हम उसको पशु को कितना खाना खान पान दे रहे हैं, उसको कितना खाना दे रहे हैं, कितने न्यूट्रिएंट्स दे रहे हैं, कितना न्यूट्रिशन दे रहे हैं। और राशन होता है एक दिन के अंदर जो चारे की उपलब्ध मात्रा है, पशु को कितना चारा दे रहे हैं, उसको बोला जाता है राशन। राशन का मतलब हो गया एक दिन के अंदर, तो इसका यूरिया ट्रीटमेंट भी एक परसेंट यूरिया से ही करते हैं। ऐसे याद कर रखा कि राशन का मतलब एक दिन में और एक परसेंट से ही इसका यूरिया ट्रीटमेंट किया जाता है। कंसनट्रेट जो कि अभी अभी जो पंजाब के अंदर एग्जाम हुआ था वेटनरी लाइव स्टॉक इंस्पेक्टर का, उसके अंदर आया हुआ था कि कंसनट्रेट का यूरिया ट्रीटमेंट कब किया जाता है, और यही कंसनट्रेट वाला क्वेश्चन हमने पंजाब का जो एग्जाम हुआ था उसे एक दिन पहले ही करवाया था। हमने याद किया था कि कंसनट्रेट सी तीन नंबर पे आता तो इसका यूरिया ट्रीटमेंट तीन परसेंट यूरिया से करते हैं, तो इसका हो गया हमारा थ्री परसेंट। नेक्स्ट आता है सुकुलेंट रफेज। जो सुकुलेंट रफेज होगा उसका हम कितने से करते हैं, गीला होगा यह रफेज तो जीरो पॉइंट फाइव परसेंट से करते हैं। हमने एस से बनाया था फाइव, एस से बनाया था फाइव, तो जीरो पॉइंट फाइव परसेंट। और जो स्ट्रा होगी उसके अंदर कितने से करते हैं, स्ट्रा के अंदर करेंगे यूरिया ट्रीटमेंट फोर परसेंट से। कितने से करेंगे, फोर परसेंट से। तो इसके अंदर जो सही नहीं है वो कौन सा होगा आपका, सही नहीं है। कैसे करेंगे, स्ट्रा चार percent, succulent zero point five percent, concentrate तीन परसेंट और राशन एक परसेंट। जितना भी हम यूरिया पशु को खिलाते हैं वह सारा का सारा यूरिया किसके अंदर बदल जाता है, रूमन के अंदर, अमोनिया के अंदर बदल जाता है। अमोनिया के अंदर जितना रूमन के अंदर जितना भी यूरिया अमोनिया के अंदर बदला उसका नब्बे परसेंट जो अमोनिया होगी वह यूज कर ली जाती है बैक्टीरिया के द्वारा प्रोटीन बनाने के लिए। और जो दस परसेंट यूरिया रहेगा वह उसकी जो अंदर वाली मेम्ब्रेन होगी उसके द्वारा क्या कर लिया जाता है, एब्जॉर्ब कर लिया जाता है। और यह यूरिया एब्जॉर्ब होने के बाद कहाँ पर चला जाता है, लीवर के अंदर चला जाता है। लीवर के अंदर इसको दोबारा से अमोनिया के अंदर बदला जाता है और अमोनिया के अंदर बदलने के बाद इस अमोनिया का नाइन्टी परसेंट तो अमोनिया कैसे निकल जाता है, यूरिन के थ्रू निकल जाता है। और टेन परसेंट किसके द्वारा निकलता है, सलाइवा के अंदर, सलाइवा के द्वारा निकलता है। टोटल अगर हम किसी पशु को ट्रू प्रोटीन दे रहे हैं, ट्रू प्रोटीन दे रहे हैं तो उस ट्रू प्रोटीन का फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट क्या हो जाएगा, बाईपास हो जाता है और एबोमेजम के अंदर चला जाएगा, एबोमेजम के अंदर चला जाता है। और सिक्सटी परसेंट वह यूज कर लिया जाता है किसके द्वारा, रोमन के द्वारा, रोमन के द्वारा वह यूज कर लिया जाता है। नेक्स्ट आता है हमारा चालीस परसेंट होगा और चालीस परसेंट के अंदर से इनकी जो डाइजेस्टिबिलिटी वहाँ पर रहेगी वो कितनी रहती है, फोर्टी सिक्स परसेंट रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन अब हमारा रहेगा question number three, urea treatment in straw. Straw के अंदर जो यूरिया ट्रीटमेंट रहेगा उसके अंदर what is the ratio of water and urea, urea की और वाटर की जो रेशियो होगी वह क्या रहती है। अगर सौ किलोग्राम स्ट्रा है तो उसके अंदर चार किलोग्राम यूरिया मिलाना चाहिए और चालीस लीटर क्या मिलाना चाहिए, पानी मिलाना चाहिए। तो इसका रेशियो कितना हो गया, टेन रेशियो वन हो गया, टेन रेशियो वन हो जाता है। नेक्स्ट आता है हमें इनका नाम बताना है, मैज का क्या नाम होगा, ल्यूसरिन का क्या नाम रहता है, बरसीम का क्या रहेगा। देखिए सबसे पहले बरसीम को देखिए, बरसीम के अंदर जो बरसीम का जो छोटा प्लांट होगा, पौधा होगा, या फिर जो ये फसल होगी, चारे की जो फसल होगी, जिसे हम क्या बनाते हैं, जिसके अंदर सैपोनिन, जिसके अंदर सैपोनिन एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर होता है, जो आरबीसी को तोड़ने का काम करता है और पशु के अंदर ब्लोट लाने का काम करता है। बरसीम से हम क्या बनाते हैं, बरसीम से हम हे बनाते हैं। क्या बनाते हैं, हे बनाते हैं। लेग्यूमिनियस हे सबसे अच्छी बनती है ल्यूसरन से, उसके बाद बनती है बरसीम से। अगर वैसे पूछा जाए हे बेस्ट जो क्रॉप रहेगी हे के लिए, वह रहती है ओट। क्या रहेगी, ओट। जो नमी की मात्रा रहेगी कितनी रहती है, बारह से चौदह परसेंट तक रहेगी। अब देखिए जो बरसीम होगा, बरसीम के अंदर क्या रहती है, जो इसका प्लांट रहेगा, पौधा रहेगा, वह किस प्रकार का रहता है, उसके अंदर तीन पत्तियां मिलेगी, इसको बोला जाता है ट्राइफोलियम, ट्राइफोलियम अलेक्जेंड्रियम। तो इसका हो गया हमारा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट आता है ल्यूसरन। ल्यूसरन से बेस्ट क्वालिटी की लेगुमिनियस हे बनाई जाती है, इसको अल्फा अल्फा भी बोला जाता है, अल्फा अल्फा भी बोला जाता है। तो इसको क्या बोला जाता है, इसको बोला जाएगा मेडिकैगो स्टाइवा, मैगिको कैगो स्टाइवा। और मेज को बोला जाता है, मेज के अंदर क्या रहती है, जिन जी मेज, जी मेज, इसको क्या बोला जाएगा, जीमेज बोला जाता है, और इसके अंदर जिन प्रोटीन रहती है। नेक्स्ट आता है ओट। ओट को क्या बोला जाता है, ओट को बोला जाता है एविना स्टाइवा, और सोरगम को बोला जाता है सोरगम बाइकोलर, सोरगम बाइकोलर। और मोस्ट इंपोर्टेंट नंबर जो वो पॉइंट बनते हैं वे क्या क्या बनेंगे। पहला बनता है कि जो मैज है, मैज को काट ले अगर हम मिल्की स्टेज के अंदर, इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट की मात्रा ज़्यादा रहती है, तना मोटा होगा, तो इसे क्या बना जाएगा, साइलेज बनाया जाएगा, साइलेज बनाया जाएगा। और मेज के अंदर जो एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर होता है वह क्या रहेगा, साइनाइड रहेगा। क्या रहता है, धूरिन रहता है, सॉरी सॉरी क्या रहेगा, साइनाइड रहेगा। मेज।
तो मोटा तना होगा सोरगम के अंदर रहेगा धूरिन, सोरगम के अंदर साइनाइड पॉइजनिंग रहेगी और इसके अंदर धूरिन एंटी न्यूट्रिशनल फैक्टर रहेगा। साइनाइड पॉइजनिंग को दूर करने के लिए हम क्या यूज करते हैं, सोडियम थायोसल्फेट यूज करते हैं। मैज के अंदर जिन प्रोटीन होगी, मोटा तना होता तो इससे क्या बनाई जाएगी, बेस्ट क्वालिटी का साइलेज बनाया जाता है। और साइलेज को जो बेस्ट क्वालिटी है उसको निकालने के लिए फ्ले इंडेक्स यूज किया जाता है, फ्लेग इंडेक्स यूज किया जाता है। जो बेस्ट क्वालिटी का साइलेज होगा उसकी जो पीएच वैल्यू रहती है वह 3.5 से 4.2 रहेगी। अगर जो बेस्ट क्वालिटी का साइलेज होगा उसके अंदर जो एसिटिक एसिड फर्मेंटेशन रहती है वह ज़्यादा रहेगी और ब्यूटायरिक फर्मेंटेशन उसके अंदर क्या रहनी चाहिए, कम रहनी चाहिए, कम रहनी चाहिए। ल्यूसरन को क्या बोला जाता है, अल्फा अल्फा भी बोला जाता है। बरसीम का हमने बता दिया। ओट, ओट के से क्या हो जाती है, नाइट्राइट पॉइजनिंग हो जाती है, नाइट्रेट पॉइजनिंग हो जाती है और इसके लिए हम मिथाइलिन ब्लू का यूज करते हैं एंटीडोट के रूप में। नेक्स्ट आता है हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव। इसके अंदर हमें बताना है कि vitamin B two, vitamin B two क्या है, एक वाटर सोल्यूबल विटामिन है जिसको राइबोफ्लेविन भी बोला जाता है। और विटामिन बी टू, टू लिखते हैं टी डब्ल्यू ओ और टी ओ ई टो, तो इससे क्या हो जाता है, करल टो पैरालाइज हो जाता है, करल टो पैरालाइज हो जाएगा विटामिन बी टू राइबोफ्लेविन से। विटामिन ए को रेटिनोल बोला जाता है और रेटिनोल से क्या हो जाता है, न्यूट्रिशनल राउफ हो जाता है। जो पोल्ट्री होगी उसकी ईसोफेगस के अंदर क्या हो जाएंगे, छाले हो जाएंगे, अल्सर हो जाएंगे। विटामिन बी वन को थायमिन बोला जाता है और बी वन से स्टार, बी वन स्टार, तो इससे स्टार ग्रेजिंग हो जाएगी और पोलीन्यूराइटिस हो जाती है। और विटामिन ई को एंटी स्टेरिलिटी बोला जाता है और इससे क्या हो जाता है, क्रेजी चिक डिजीज हो जाती है। और vitamin B twelve cyanocobalamin cobalt धातु होती है और इसकी वजह से पर्नीशियस एनीमिया हो जाता है। अगर विटामिन बी सिक्स की बात करें और बी नाइन की बात करें, बी सिक्स से क्या हो जाता है, माइक्रोसाइटिक एनीमिया हो जाता है और बी नाइन से क्या हो जाता है, मैक्रोसाइटिक एनीमिया हो जाता है। माइक्रो का मतलब होगा B six R B C छोटी हो जाएगी और बी नाइन के अंदर जो आर बी सी होती है वह क्या हो जाती है, साइज में बड़ी हो जाती है। नेक्स्ट आता है हमारा प्रीकर्सर बताना है। ग्लूकोज का जो प्रीकर्सर रहता है वह क्या रहता है, प्रोपियोनेट रहता है। और प्रोस्टाग्लैंडिन का रहता है एराकिडोनिक एसिड। और कोलेस्टेरोन, कोलेस्टेरोन का रहेगा क्या, एसिटाइल को एंजाइम ए। और विटामिन डी का रहता है cholesterol. Cholesterol, sterol vitamin A के अलावा जो स्टीरोइड हार्मोन रहते हैं टेस्टोस्टेरोन, एस्ट्रोजन, उनका भी प्रीकर्सर रहेगा क्या, कोलेस्ट्रॉल। कोलेस्ट्रॉल विटामिन डी का और टेस्टोस्टेरोन, एस्ट्रोजन इनका रहेगा। एसिटाइल को, को एंजाइम ए रहेगा आपका कोलेस्टेरोन का और एराकिडोनिक रहेगा आपका प्रोस्टाग्लैंडिन का, प्रोस्टाग्लैंडिन का और प्रोपियोनेट रहेगा आपका ग्लूकोज का, ग्लूकोज का। तो जो थायरोक्सिन है, थायरोक्सिन का क्या रहता है, ये हमारा सही मैच नहीं है लास्ट वाला। थायरोक्सिन रहेगा, थायरोक्सिन का कौन रहेगा, टायरोसिन। हमने याद किया था थ्योरी क्लास के अंदर थार के टायर, थार के टायर। तो थायरोक्सिन का प्रीकर्सर क्या रहेगा, टायरोसिन रहेगा, टायरोसिन रहता है। ट्रिप्टोफैन किसका रहता है, ट्रिप्टोफैन रहता है नियासिन का, निकोटिन एसिड का रहेगा ट्रिप्टोफैन। नेक्स्ट आता है हमारा पीएच ऑफ रूमन। रूमन की पीएच बतानी है, वह रहेगी 6.5 से 6.8 और इसका टेम्परेचर रहता है 39 डिग्री सेल्सियस। रूमन के अंदर वोलाटाइल फैटी एसिड बनते हैं, प्रोपियोनेट सबसे ज़्यादा बनता है, एसिटिक एसिड, उसके बाद प्रोपियोनिक और उसके बाद ब्यूटायरिक। अगर हम बात करें कि अगर एक मॉलिक्यूल यूज करें, अगर हम किसका, प्रोपियोनिक का एक मॉलिक्यूल यूज करें एसिटिक एसिड का, तो उससे हमें कितनी एटीपी एनर्जी मिलेगी, 10 एटीपी। अगर हम एक मॉलिक्यूल यूज करें प्रोपियोनिक का तो उससे 17 एटीपी और ब्यूटायरिक का यूज करें तो 25 एटीपी एनर्जी मिलती है। जो एसिटिक होगा और जो आपका ब्यूटायरिक एसिड होता है, ये होते हैं आपके कीटोजेनिक, कीटोजेनिक। इसलिए जो कीटोजेनिक का रेशियो रहता हुआ रहता है वोलाटाइल एसिड के अंदर फोर रेशियो वन, फोर तो हो गए कीटोजेनिक और वन रहेगा आपका ग्लूकोजेनिक। इसके अलावा जो रूमन होगा उसके अंदर जो वोलाटाइल फैटी एसिड बनते हैं उनसे एनर्जी पशु की सत्तर परसेंट तक करीबन पूरी हो जाती है। नेक्स्ट आता है volatile fatty acid responsible for fat. Fat के लिए रिस्पॉन्सिबल होगा, हमने कैसे याद किया था, एफ ए टी, और ए टी से हमने एसिटिक एसिड बनाया था। तो फैट के लिए क्या रहेगा आपका एसिटिक एसिड, तो एसिटेट, और आपका ब्यूटायरिक काम करेगा एक विशेष प्रकार की पेक्यूलियर स्मेल देने के लिए डेयरी प्रोडक्ट के अंदर। और प्रोपोनिक क्या काम करता है, ग्लूकोज बनाने का काम करता है, ग्लूकोज बनाने का काम करेगा। नेक्स्ट आता है आपका एक्स्ट्रा कंसंट्रेट इंक्रीज। अगर आप पशु को एक्स्ट्रा कंसंट्रेट फीड दे रहे हैं तो उससे पशु के अंदर क्या बढ़ जाएगा, फैट बढ़ेगी, मिल्क यील्ड बढ़ेगा, प्रोटीन बढ़ेगा या कुछ भी नहीं बढ़ेगा। अगर आप पशु को रफेज दे रहे हैं, रफेज दे रहे हैं और रफेज के अंदर भी अगर आप सुकुलेंट रफेज दे रहे हैं तो उससे पशु की क्या बढ़ जाती है, फैट बढ़ जाती है। क्या बढ़ जाती है, पशु की फैट बढ़ जाएगी। अगर आप पशु को कंसंट्रेट दे रहे हैं तो पशु का क्या बढ़ रहा है, मिल्क यील्ड बढ़ रहा है। क्या बढ़ रहा है, मिल्क यील्ड बढ़ेगा। और एक्स्ट्रा रफेज से क्या बढ़ेगा, उसका फैट बढ़ेगा। एक्स्ट्रा रफेज से क्या बढ़ेगा, फैट बढ़ेगा। नेक्स्ट आता है आपका क्वेश्चन नंबर इलेवन, एरोबिक और anaerobic oxidation of glucose produce. अगर ग्लूकोज का एरोबिक क्या हो रहा है, ऑक्सीडेशन हो रहा है। अब देखिए इसके लिए जो कंडीशन होगी, सबसे पहले होता है ग्लूकोलाइसिस। ग्लूकोलाइसिस ग्लूकोलाइसिस होगा ये आपका साइटोप्लाज्म के अंदर, कोशिका द्रव्य के अंदर, और वहाँ पर बनते हैं एट एटीपी। क्या बनते हैं? Eight ATP. हम एरोबिक की बात कर रहे हैं। इसके बाद आता है आपका क्रेब्स चक्कर होगा। क्रेब्स चक्कर के अंदर आपके एक मॉलिक्यूल ग्लूकोज से थर्टी एटीपी बनते हैं, तो थर्टी ए और एट ये कितने बन गए? थर्टी एट। तो एरोबिक के अंदर थर्टी एट बनेंगे, तो ऑप्शन नंबर सी रहेगा हमारा। और एनएरोबिक के अंदर क्या कितने बनते हैं? टू एटीपी बनते हैं। ये कैसे बनेंगे? इसके अंदर भी ग्लूकोलाइसिस होता है और एट एटीपी बन जाएंगे। एट एटीपी बनने के कारण बनने के बाद अनएरोबिक के अंदर यहाँ पर क्या होगी? फर्मेंटेशन होगी, और फर्मेंटेशन के अंदर एनर्जी लॉस होगी। कितनी एटीपी लॉस हो जाती है? सिक्स एटीपी लॉस हो जाती है, तो कितने बच गए? टू एटीपी। तो अनएरोबिक के अंदर कितने बचते हैं? टू एटीपी बचते हैं। इसके अलावा एक मॉलिक्यूल अगर हम ग्लाइकोजन यूज करें, ग्लाइकोजन और एरोबिक कंडीशन के अंदर, तो उससे हमें थर्टी नाइन एटीपी एनर्जी मिलती है। और अनएरोबिक कंडीशन के अंदर एक एटी, एक मॉलिक्यूल ऑफ ग्लाइकोजन से हमें थ्री एटीपी एनर्जी मिलती है, थ्री एटीपी एनर्जी मिलेगी। नेक्स्ट आता है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, रूमन के अंदर जब फूड का फर्मेंटेशन होता है तो उसके लिए जो एसेंशियल माइक्रो ऑर्गेनिज्म काम करते हैं वह कौन कौन से होंगे? वे बैक्टीरिया भी होंगे, प्रोटोजोआ भी होंगे और फंगस भी होंगे, तो ऑल ऑफ the above. जो प्रोटोजोआ हो गए ये लगभग टेन रेज की power six, fungus ten raise की पावर थ्री और ये टेन रेज की पावर नाइन से टेन रेज की पावर इलेवन तक रहते हैं, इलेवन तक रहेंगे। और बैक्टीरिया कैसे रहते हैं? ग्राम नेगेटिव रहते हैं। मोस्टली रूमिनल जो बैक्टीरिया रहेंगे वे कैसे रहते हैं? वे रहेंगे आपके ग्राम नेगेटिव। कैसे रहेंगे? ग्राम नेगेटिव रहते हैं। और जब एसिडोसिस हो जाता है तो ये क्या होने शुरू हो जाते हैं? ग्राम पॉजिटिव बनना शुरू हो जाते हैं। नेक्स्ट आता है डीसीपी ऑफ नॉर्मल स्ट्रा और यूरिया ट्रीटेड स्ट्रा। अगर हम बात करें नॉर्मल स्ट्रा, नॉर्मल स्ट्रा के अंदर जो क्रूड प्रोटीन होती है वह रहती है थ्री परसेंट, लेकिन डीसीपी रहती है कितनी? जीरो परसेंट। तो डीसीपी रहेगी जीरो परसेंट। अगर हम यूरिया को, स्ट्रा को यूरिया से ट्रीटेड कर दें तो उसके अंदर जो सीपी होगी वह तो थ्री परसेंट होगी, थ्री, थ्री परसेंट किसके अंदर थी? नॉर्मल के अंदर। लेकिन यूरिया से ट्रीट कर दिया तो हमने उसके अंदर डीसीपी कितनी हो जाती है? फोर से फाइव परसेंट तक हो जाती है। तो ऑप्शन नंबर हमारा क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर हमारा रहेगा सी। इसके अलावा जो नॉर्मल स्ट्रा होगी उसके अंदर जो टीडीएन रहती है वह कितनी रहती है? फोर्टी परसेंट, फोर्टी परसेंट। और डाइजेस्टिबिलिटी रहती है फोर्टी सिक्स परसेंट। अगर हम यूरिया ट्रीट कर दे तो यह चालीस परसेंट बदल जाता है पचास में, और यह छियालीस परसेंट बदल जाएगा सत्तर परसेंट के अंदर। नेक्स्ट आता है higher amount of this vitamin in body produce toxic effect on body. अगर इस विटामिन की मात्रा शरीर के अंदर ज़्यादा हो जाए तो यह टॉक्सिक इफेक्ट पैदा करता है। वाटर सोल्यूबल ये नहीं करेगा, क्योंकि अगर वाटर सोल्यूबल विटामिन है वे तो यूरिन के थ्रू बाहर निकल जाएंगे। फैट सोल्यूबल बिल्कुल ये करेंगे, फैट सोल्यूबल विटामिन होंगे यह फैटी टिश्यूज के अंदर डिपॉजिट हो जाते हैं, डिपॉजिट हो जाएंगे और क्या करेंगे, शरीर के ऊपर टॉक्सिक इफेक्ट करते हैं।
नेक्स्ट आता है लैक्टेशन टेटनाई। अगर कोई भी टेटनाई आ जाए उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है मैग्नीशियम। लेकिन अगर मेयर के अंदर बात करें, मेयर के अंदर लैक्टेशन टेटनाई लाने का काम करता है कौन? कैल्शियम। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बहुत ज़्यादा, इसको याद रखना। लैक्टेशन टेटनाई, टेटनाई ग्रास टेटनाई हो जाए, ग्रास टैगर हो जाए, इसके लिए सभी के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है मैग्नीशियम। लेकिन मेयर के अंदर लैक्टेशन टेटनाई में रिस्पॉन्सिबल होगा कौन? कैल्शियम। ऐसा ही है एक प्रेगनेंसी टॉक्सीमिया। प्रेगनेंसी टॉक्सीमिया जो सीप होगी, प्रेगनेंसी टॉक्सीमिया सीप के अंदर इसको बोला जाता है किटोसिस। क्या बोला जाता है? किटोसिस को प्रेगनेंसी टॉक्सीमिया बोला जाता है। किसके अंदर है? सीप के अंदर। कैल्शियम और फास्फोरस का एंटी होता है कौन? मैग्नीशियम। कौन होता है? मैग्नीशियम। और कैल्शियम की कमी से ओस्टोमलेशिया, रिकेट्स, ओस्टोपोरोसिस हो जाता है, मिल्क फीवर हो जाता है। और विटामिन डी, विटामिन डी और कैल्शियम ये दोनों एक साथ काम करते हैं। और मैग्नीज की कमी से मैग्नीज, कोलिन और इसके अलावा आपका बायोटिन, इनकी कमी से क्या हो जाता है आपका, क्या हो जाएगा? पैरोसिस हो जाता है, स्लिप्ड टेंडन हो जाता है। क्या हो जाता है? स्लिप्ड टेंडन हो जाता है। और विटामिन के की कमी से क्या हो जाएगा? ब्लड क्लोट नहीं होगा। नेक्स्ट आता है आयरन डेक्स्ट्रन का जो इंजेक्शन होगा किसको दिया जाता है? आयरन डेक्स्ट्रन का टीका दिया जाएगा आपको पिग्स के अंदर। पिग्स के अंदर कैसे दोगे? इसके अंदर जो लीटर साइज होगा वह बड़ा होता है, इसलिए इनके अंदर पिगलेट एनीमिया होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। पिगलेट एनीमिया होने के चांसेस कब बढ़ते हैं? फोर्थ डे पे। किस, किस दिन पे? फोर्थ डे पे। इससे क्या होगा, इसलिए जो सो होगी उसके जो अडर होगा उसके ऊपर क्या कर दिया जाता है, फेरस सल्फेट का पेस्ट लगा दिया जाता है, ताकि जब जो छोटे पिगलेट्स होंगे सकलिंग करेंगे उनके साथ आयरन भी शरीर के अंदर चला जाए। इसके अलावा आप क्या कर सकते हो, जो पिग होगा या फिर सो होगी उसको फोर्थ डे पे और फोर्टीन डे पे आयरन डेक्स्ट्रन का इंजेक्शन लगाया जाता है। नेक्स्ट आता है आपका essential amino acid. Essential amino acid की बात करें, स्वाइन के अंदर कौन सा होगा, पोल्ट्री के अंदर कौन सा होगा? अमीनो एसिड से पहले हम फैटी एसिड की बात करेंगे। जो फैटी एसिड होते हैं वह कौन से होंगे? एराकिडोनिक, इसके अलावा लिनोलिक, इसके अलावा लिनोलिनिक। अगर स्वाइन और पिग के अंदर बात करें जो इसेंशियल फैटी एसिड होगा वह कौन सा होता है? लिनोलेइक होता है, लिनोलेइक होता है। और अराकिडोनिक होता है किसके अंदर? कैट के अंदर, कैट के अंदर। अगर सीप की बात करें, सीप के अंदर जो वूल होगी, वूल के अंदर सल्फर परसेंटेज होती है फोर परसेंटेज, और सल्फर कंटेनिंग जो अमीनो एसिड होता है वह होता है मिथायोनिन। इसलिए सीप के अंदर सबसे ज़्यादा ज़रूरी कौन सा अमीनो एसिड होता है? मिथायोनिन होता है। सीप के अंदर नाइट्रोजन और सल्फर का रेशो कितना रहता है? वह रहता है फोर रेशो वन। और एनिमल फीड्स के अंदर नाइट्रोजन और सल्फर रेशो कितना रहेगा? रूमिनेट्स के अंदर टेन रेशो वन रहता है, टेन रेशो वन रहेगा।
इसेंशियल अमीनो एसिड अगर रूमिनेंट्स के अंदर बात करें वह कितने होंगे? जीरो होंगे। पोल्ट्री के अंदर इलेवन होंगे और जो स्वाइन होंगे उसके अंदर एट होते हैं। कितने होते हैं? एट होंगे। स्वाइन के अंदर कौन सा इसेंशियल अमीनो एसिड रहता है? लाइसिन। कैसे याद किया था? पगली से याद किया था। पगली से कैसे? पैसे पिग और गली से ग्लाइसिन। सॉरी, ये हमने किया था पोल्ट्री के लिए, पगली, पैसे पोल्ट्री और गली से ग्लाइसिन। तो पोल्ट्री के अंदर तो ग्लाइसिन इसेंशियल अमीनो एसिड रहता है और स्वाइन के अंदर कौन सा रहता है? लाइसिन रहेगा। सीप के अंदर मिथायोनिन रहता है और कैट के अंदर सिस्टिन और डॉग्स के अंदर अर्गिनिन। डॉग्स वाला ठीक है, कैट वाला गलत है। कैट के अंदर कौन सा होता है? टोरिन होता है, टावरिन होता है, टोरिन। और टोरिन क्या रहता है? सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड है। तो ऑप्शन नंबर डी रहेगा हमारा और अर्गिनिन ये आपका सही है, अर्गिनिन सही है। तो आशा करता हूँ सभी को यह पसंद आया होगा। धन्यवाद।